Hello and welcome to MyNutritiousRecipes. मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। तो शुरू करते हैं अपनी आज की recipe. ये देखिए, मैंने एक छोटे से पैन में ले लिया है तीन चम्मच ऑयल। उसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी हल्दी, हींग चुटकी भर, और फिर हम उसमें डाल देंगे तीन चम्मच बेसन। और बेसन को हमें रोस्ट करना है, थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन हो जाए तब तक हमें इसे लो फ्लेम पर करना है, कंटिन्यूस हिलाते रहना है क्योंकि पैन बहुत जल्दी गर्म हो जाता है तो फटाफट काम हो जाएगा। इस तरह से बेसन को सेकना है हमें। जब बेसन सेक जाएगा तो हम इसे ट्रांसफ़र कर देंगे दूसरे बोल में। तो आप देखते जाइए मैं कैसे कर रही हूँ। बहुत ही ज़्यादा हिलाना पड़ता है स्टार्टिंग में हमें। जब बेसन सेक गया है तो अब हम ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो दूसरे से बोल में। और फिर हम ये वाला पैन रख देंगे फिर से गैस पे। और फिर हम उसको एकदम लो फ्लेम करके दो चम्मच कोकोनट रोस्ट करना है, ड्राई रोस्ट करना है। ये ग्रेटेड कोकोनट है। अब मैंने फ्लेम को ऑफ़ कर दिया है, बस थोड़ा सा गर्म हो जाए तब आप फ्लेम को ऑफ़ कर दीजिए। अब उसमें बेसन डाल दीजिए और मिक्स कर दीजिए। और अब हम डालेंगे उसमें सारे अपने मसाले। तो सबसे पहले डालेंगे आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर। उसके बाद में डालेंगे आधा चम्मच सौंफ पाउडर और एक चम्मच अमचूर पाउडर। अमचूर पाउडर हमने ज़्यादा डाली है। और लाल मिर्च का पाउडर आधा चम्मच, क्योंकि हमने गरम मसाला और काली मिर्च डाली है। अमचूर पाउडर इसलिए ज़्यादा डाली है क्योंकि हमें इसको थोड़ा सा चटपटा बनाना है। और हम फ्लेम को ऑन करके मसालों को रोस्ट करने के लिए थोड़ा सा हिला देंगे, थोड़ा गर्म हो जाएगा तब तक हम फ्लेम को ऑन रखेंगे। अब जब थोड़ा ठंडा होने लगे तब हम उसमें एक नींबू का रस डाल देंगे। एकदम चटपटा मसाला रेडी हो रहा है। अब ये शुगर डाली है मैंने यहाँ पर आधा चम्मच से थोड़ी ज़्यादा। अगर आप चाहें कि शुगर नहीं डालनी तो आप स्किप कर सकते हैं, नींबू भी स्किप कर सकते हैं, पर नींबू और शुगर से टेस्ट बहुत बढ़ जाता है इसका। तो अब हम आटे की तैयारी करते हैं। ये देखिए एक बोल आटा लिया है, उसमें मैंने आधा चम्मच अजवाइन डाली है और उसमें आधा चम्मच नमक डाला है, चार चम्मच ऑयल डाला है और अच्छे से उसको मिक्स करना है। जब तक ये ऑयल और आटा मिक्स नहीं हो जाए हमें हिलाना है इसको हाथ से इस तरह से।
इस तरह से हिलाने के बाद में देखिए, अब हम लेंगे गुनगुना पानी और हम इसका आटा गूँथ लेंगे। करीब आधा बोल पानी लगा है हमें इसको गूँथने में। आटा को मैंने छान के लिया है चार पाँच बार छन्नी से, मैदा का यूज़ नहीं किया है। तो ये देखिए, हमारी मसाला गुजिया रेडी करनी है हमें। फिर हम आटे को रख देंगे दस मिनट के लिए। अब हम पेस्ट रेडी करते हैं, एक चम्मच आटा और एक दो दो तीन चम्मच ऑयल पानी लेके हमने पेस्ट रेडी की है। अब ये देखिए आटे में एक चम्मच ऑयल और एक चम्मच पानी डाल के मैंने उसे थोड़ा सा गूँथ दिया है, थोड़ा सा सॉफ्ट कर दिया है बनाने के लिए। तो अच्छी तरह से बेल सकें वैसा होना चाहिए, एकदम कड़क वाला आटा नहीं चाहिए हमें और एकदम रोटी वाला आटा भी नहीं चाहिए। अभी देखिए मैं इस तरह से शेप देने के लिए कर रही हूँ। बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं है और बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं है। जिस साइड से हमने बेली है उस साइड से हमें पलट देना है, क्योंकि नीचे का साइड गीला होता है, थोड़ा सा उसमें मॉइस्चर होता है। तब हम उसमें पेस्ट लगा देंगे। अब एक साइड में पेस्ट लगानी है इस तरह से हमें। और अब हम इसमें रख देंगे अपना मसाला। मसाला बहुत ही ज़्यादा चटपटा बना है। अब इस तरह से हम इसको हाथ से उठा के ऐसे कर देंगे और एक फिंगर से दबा देंगे। ये देखिए मैं दबा के दिखा रही हूँ आपको, बिल्कुल भी नहीं फूटेंगे इस तरह से हम बनाएंगे तो। देखिए अब फोर्क से दबाते हैं, कुछ लोग हाथ से भी करते हैं, पर ये बहुत इजी मेथड है, जल्दी जल्दी हो जाएगा। तो ये देखिए एक तैयार हो गई है। अब आप दूसरी भी देख लीजिए। इस तरह से करना है हमें। जितनी जगह है उतना ही हम मसाला रखेंगे, क्योंकि हमें साइड के किनारों को चिपकाना भी है। इस तरह से हम बनाएंगे। जितना हमने आटा लिया उसमें ग्यारह बारह गुजिया बन जाएगी हमारी। और मसाला भी एक चम्मच बच गया था, उस बस ज़्यादा नहीं बचा था हमारा। तो ये देखिए बहुत जल्दी जल्दी रेडी हो रही है। इस तरह से आप सारी गुजिया बना दीजिए। अब हम ऑयल चढ़ा देते हैं। ऑयल को हमें लो फ्लेम पर रखना है और इसे अच्छे से फ्राई करना है। बहुत हाई फ्लेम पर नहीं रखना है, नहीं तो वो पूड़ी जैसे फूल जाएंगे। जिस तरह से हम मठरी फ्राई करते हैं वैसे ही हमें फ्राई करना है। एक साइड से होने लगे फिर हम दूसरी साइड से भी फ्राई कर देंगे।
तो ये देखिए, बहुत ही आसान है, टेस्ट तो बहुत ही अच्छा आया है और इतने अच्छे बने हैं। इन्हें हम स्टोर करके भी रख सकते हैं क्योंकि एकदम ड्राई मसाला लिया है हमने और ये ख़राब भी नहीं होंगे, इसमें नींबू और अमचूर दोनों हैं इसलिए। तो ये देखिए रेडी हो गए हैं हमारे गुजिया कब बना रहे हैं। बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लग रहे हैं ये और इतने सारे बन गए। ये देखिए कितने अच्छे भी लग रहे हैं, टेस्टी भी बहुत हैं। मसाले में आप कुछ और एडिशन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। मैं अपने हिसाब से जो मुझे पसंद है मैंने वो किया है। तो मसाले में अपनी चॉइस का कुछ और भी ऐड कर दीजिए आप। कैसी रही आज की recipe? Thanks for watching. एक बार आप ज़रूर बना के ट्राई कीजिए ये।